हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका study for life YouTube channel में। एक ज़रूरी सूचना आप लोगों के लिए खुशखबरी है। आप लोगों के लिए खुशखबरी है कि सड़सठवीं जो बीपीएससी की परीक्षा है, उसका एग्ज़ाम कराने के लिए बीपीएससी ने, आयोग ने मीटिंग रखी है नौ जुलाई को और वो जल्दी ही परीक्षा कराएगा। जैसे अभी जुलाई में बीपीएससी मेंस छियासठवीं का हो रहा है, ऐसे ही अक्टूबर में प्री हो जाएगा। और उसके लिए आप लोग अपनी कमर कस लीजिएगा। आपको हम आगे देखिएगा, इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि किस तरह से उन्होंने अधियाचना मांगी, उनका सूचना पत्र भी आपको दिखाएँगे। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। उससे पहले हम आपको ये एक सूचना दे देना चाहते हैं कि ये हमने एक आंसर राइटिंग प्रैक्टिस शुरू की है, तो आप उसमें जुड़ सकते हैं। अभी सड़सठवीं के लिए है जीएस का और ऑप्शनल जिसका हिंदी है, हिस्ट्री है या पॉलिटिकल साइंस है, तीन ऑप्शनल हमारे पास हैं और जीएस का। जो भी जुड़ना चाहे इसमें जुड़ सकता है। अभी पीटी से पहले चलेंगे, हफ्ते में दो आंसर प्रैक्टिस होंगे और उसके बाद जैसे ही पीटी कंप्लीट होता है तो एग्ज़ाम तक, मेंस के एग्ज़ाम तक, कभी भी मेंस हो तब तक और फुल कोर्स के साथ आपको ये तैयारी, ये आंसर राइटिंग करवाया जाएगा। तो जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं वो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। है जो सड़सठवीं बीपीएससी में अप्लाई करना चाह रहे हैं, जो सड़सठवीं बीपीएससी में बीपीएससी देना चाह रहे हैं, उनके लिए एक सूचना है कि बिहार लोक सेवा आयोग ने ये प्रपत्र जारी किया है, जिसमें बात की है उन्होंने कि 9 जुलाई को चार बजे एक मीटिंग रखी जाएगी जिसमें रिक्तियाँ मांगी गई हैं। रिक्तियाँ मतलब ये मांगा गया है कि कौन से विभाग में कितनी रिक्तियाँ हैं, उन पर बात की जाएगी। अतः आप लोग अपनी कमर कस लीजिए, तैयार हो जाइए। जिस तरह से जुलाई में छियासठवीं मेंस की डेट आ गई, उसी तरह से अक्टूबर में ये प्रारंभिक परीक्षा अनिवार्य रूप से आयोग करा लेगा। तो आप लोग इसमें जुड़ जाइएगा, अपनी तैयारी को मजबूत करिएगा। इसके साथ अपना मेंस अभी थोड़ा बहुत एक दो महीने मेंस लेके और उसके बाद साथ साथ प्री की तैयारी करते हुए इस बार धुआंधार तरीके से तैयारी करिए। जो लोग पैंसठवीं के का मेंस क्वालिफाई नहीं कर पाए या जो लोग छियासठवीं का प्री क्वालिफाई नहीं कर पाए, उनके लिए एक पुनः एक अपॉर्चुनिटी है। कोरोना के बाद ये एग्ज़ाम होगा, तो आप लोग अपनी तैयारी को अपना लास्ट टच देने के लिए तैयार हो जाइए और जुट जाइए पूरे दमदार तरीके से। बेस्ट ऑफ लक। ईश्वर करे इस बार आपके सपने पूरे हों, आपके माँ बाप की आँखों में खुशी के आँसू हों। धन्यवाद।